फेस के अनचाहे तिल को हटाने के लिए न जाने हम अपने फेस पे क्या क्या लगा लेते हैं, लेकिन कई बार तो कोई रिजल्ट ही नहीं मिलता है, तिल पे कोई फर्क ही नहीं पड़ता है। दो रेमेडी आज आप लोग को बताने वाली हूँ, जो आपको अच्छा लगे, बनाने में इजी हो, उसे आप अपने फेस पे लगा करके तिल को ठीक कर सकती हैं। दोनों रेमेडी कमाल का रिजल्ट देता है। इसे बहुत सारे लोगों ने यूज करके देखा है और उनके फेस का तिल ठीक भी हुआ। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनके पास बिल्कुल भी टाइम नहीं होता है कि वो अपने फेस पे कोई भी होम रेमेडीज बना करके यूज करें, तो उन लोगों के लिए मैं एक दवा बताने वाली हूँ। अभी उस पर टेस्टिंग चल रहा है, उसको मैं खुद यूज करके देख रही हूँ। जब मुझे अच्छा रिजल्ट मिलेगा तो मैं आप लोगों को बता दूंगी, आप भी यूज करके तिल को ठीक कर सकती हैं। होम्योपैथिक की दवा है, बिल्कुल ईजी है लगाना, रोज़ आपको लगाना है, लेकिन पहले मुझे रिजल्ट मिलेगा तभी मैं आप लोग को बताऊंगी। तो आप लोग वेट करिए उस दवा का। उसके बारे में इतना तारीफ हो रहा था तो मैं भी यूज करके देख रही हूँ कि क्या वो सच में काम करता है कि नहीं। तो आप लोग थोड़ा वेट करिए। तो सबसे पहले देख लेते हैं कि आज का रेमेडी क्या है जो आज आप लोग को बताने वाली हूँ। ध्यान से देखिए और आज से ही इसे लगाना शुरू कर दीजिए। तो इस रेमेडी को तैयार करने के लिए फ्रेंड आपको ले लेना है 15 से 20 पुदीने का पत्ता और 15 से 20 ही आपको ले लेना है धनिए के पत्ता, दोनों बराबर मात्रा में आपको ले लेना है। उसको धुल करके उसका पेस्ट बना लेना है, ठीक है। आप इस तरीके से उसको कूट भी सकते हैं। उसके बाद से आपको इसमें ऐड कर देना है 5 से 6 बूंद नींबू का रस, ठीक है। इस रेमेडी को आप एक हफ्ता लगाइए, रिजल्ट आपको ज़रूर मिलेगा, क्योंकि इसे बहुत सारे लोगों ने यूज किया है। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो कि वो अपने फेस पे कोई भी दवा लगाना नहीं चाहते हैं, उनको ऐसा लगता है कि स्किन खराब हो जाएगा। तो बहुत सारे लोगों ने इस रेमेडी को यूज करके तिल को ठीक भी किया है। तो वही आज आप लोग को बताने वाली हूँ। ध्यान से इस वीडियो को देखिए और इसे आप आज से ही लगाना शुरू कर दीजिए। तो 5 से 6 बूंद नींबू का रस डालने के बाद इसे आपको अच्छे से मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद अब इसे आपको फेस पे लगाना कैसे है, ठीक है। तो फेस पे लगाने से पहले आप फेस वॉश करके फेस को क्लीन कर लीजिए। उसके बाद से पूरे फेस पे आपको लगा करके मसाज करना है, ठीक है। अगर आपके फेस पे बहुत सारा तिल है तो पूरे फेस पे लगा सकते हैं, लेकिन बहुत कम है, मतलब कि 4-5 तिल है तो आप सिर्फ तिल वाले हिस्से पर ही लगा करके आपको मसाज करना है। इस तरीके से आप लोग देख सकते हैं, मेरे फेस पे तिल नहीं है तो मैं अपने हाथों पे लगा करके आप लोग को दिखा रही हूँ। इसी तरीके से आपको लगा करके मसाज करना है। इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है कि आपकी स्किन को नुकसान करेगा। पुदीना एंटीसेप्टिक गुणों से भरपूर होता है, जो कि फेस पे होने वाले ब्लैक और brown तिल, दाग धब्बे, झाइयाँ को हटाने में काफ़ी मदद करता है। तो इस रेमेडी को आप सही तरीके से बनाकर आज से ही लगाना शुरू कर दीजिए, तो आपको जरूर रिजल्ट मिलेगा। इस तरीके से आप सुबह बनाकर रख लीजिए फ्रिज में और दिन में आपको 3 से 4 बार अपने फेस पे लगाना है, चाहे आपके फेस पे तिल हो या तो नेक पे। तो तिल वाले स्थान पे आपको लगा करके 1 मिनट के लिए मसाज करना है। उसके बाद से इसे 15 मिनट के लिए ऐसे छोड़ देना है। उसके बाद आप ठंडे पानी से धुल लीजिए।
धुलने के बाद या तो आप कोकोनट ऑयल लगा सकते हैं या तो नारियल का तेल, मतलब स्किन को ऐसे नहीं छोड़ना है, हो सकता है कि आपका स्किन ड्राई भी हो जाए। विंटर भी है, विंटर में स्किन ड्राई होना आम बात है, तो स्किन को मॉइस्चराइज करना आप लोग मत भूलिएगा, लेकिन केमिकल प्रोडक्ट से नहीं, या तो एलोवेरा जेल से या तो कोकोनट ऑयल से, ठीक है। पूरी जानकारी आप लोग को मिल गई होगी कि इसे कैसे बनाना है। तो फ्रेंड चलिए देख लेते हैं कि दूसरी रेमेडी क्या है। ये भी 100% काम करता है, लेकिन बहुत सारे लोगों का गलत मिथ होता है कि चूना फेस पे लगाने से स्किन जल जाता है, लेकिन उन लोगों से मैं एक बात बोलना चाहती हूँ, सही तरीके से आप कुछ भी लगाते हैं अपने फेस पे तो आपके स्किन को कोई नुकसान नहीं करेगा, ठीक है। इसमें एक चीज़ आपको ऐसा मिक्स करना है जो कि स्किन को सुरक्षित रखेगा, आपके स्किन को डैमेज भी नहीं होने देगा। तो वीडियो पर बने रहिए, स्किप करके मत देखिएगा आप लोग, नहीं तो आप लोग का ही नुकसान होने वाला है। मैं तो पूरी जानकारी देती हूँ, पर आप लोग वीडियो को स्किप कर करके देखते हैं, तो इसलिए हर बार यही रिक्वेस्ट करती हूँ कि आपके फेस पे कोई भी स्किन प्रॉब्लम है तो कोई भी वीडियो, आप किसी का भी वीडियो देख रहे हैं तो पूरी जानकारी लीजिए उसके बारे में। जितना भी रेमेडी आप लोग के साथ शेयर कर चुकी हूँ तिल को हटाने के लिए, उसमें से बहुत सारे लोगों ने यूज करके अपने फेस के तिल को ठीक भी किया है। आप लोग कमेंट भी देखे हैं, बहुत सारे लोगों के फेस का तिल ठीक हो गया है, तो वो लोग सही तरीके से यूज किए हैं, पूरी जानकारी लिए हैं, तभी जाके उनके फेस का तिल ठीक हुआ है। तो थोड़ा सा आपको चूना ले लेना है, इसमें आपको ऐड कर देना है थोड़ा सा एलोवेरा जेल। इन दोनों को आपको मिक्स कर लेना है। इसे बनाकर आप फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं, जैसे कि कोई क्रीम का डिब्बी हो उसमें भर के रख दीजिए, 4-5 दिन आराम से इसे आप अपने फेस पे लगाइए। अब जान लेते हैं कि आखिर हमारे फेस पे तिल होता क्यों है, इसका रीजन क्या है और ये कैसे होता है। तो त्वचा की कोशिकाएं फैलने के बजाय इकट्ठा होने लगती है, तो फेस पे ब्लैक और ब्राउन स्पॉट दिखने लगता है, जो कि आगे चल के वो ब्लैक हो जाता है। तो आप अपने स्किन की अच्छी तरीके से केयर करिए। जब भी आप धूप में जाते हैं तो सनस्क्रीन का यूज करिए। बाकी आपको हेल्दी डाइट लेना है, भरपूर मात्रा में आपको पानी पीना है। अपने डाइट में आप कोई भी फ्रूट का यूज करिए जो कि विटामिन सी से भरपूर हो। आप अपने डाइट में विटामिन सी फ्रूट ज़रूर यूज करिए। इतना सब कर लेते हैं तो आपके फेस पे तिल होगा भी नहीं, और हो गया है तो बहुत जल्दी ठीक भी हो जाएगा। तो आप लोग देख सकते हैं फ्रेंड की दूसरी रेमेडी बन के तैयार हो गया है। इसे अब आपको फेस पे लगाना कैसे है तो ध्यान से देखिए आप लोग। फेस को क्लीन करने के बाद इस तरीके से कोई भी माचिस का तिली ले लीजिए। उसके बाद से जहाँ पर तिल है वहीं पे आपको लगाना है, मतलब इसे आपको पूरे फेस पे नहीं लगाना है, सिर्फ तिल वाले एरिया पे ही लगाना है, क्योंकि ये चूना है, हो सकता है कि आपका स्किन सेंसिटिव है तो नुकसान करे। तो सेंसिटिव स्किन वाले इसे बिल्कुल भी ना अपने फेस पे लगाएं।
अगर आप कभी भी अपने फेस पे इस तरह का रेमेडी नहीं लगाए हैं, पहले आप अपने नेक पे लगाकर देख लीजिए कि आपकी स्किन को सूट करता है कि नहीं, उसके बाद से ही आप फेस पे लगाइए। और फेस पे आपको एक बार बहुत ज़्यादा नहीं लगाना है, मतलब एक दो तिल पे लगाइए। अगर आपको ऐसा लगता है कि ये काम कर रहा है, स्किन को सूट कर रहा है, तभी आप अपने पूरे फेस पे लगाइए, ठीक है। पूरे फेस का मतलब ये नहीं कि आपको पूरे फेस पे पैक की तरह लगाना है, जी नहीं, इस तरीके से तिल वाले एरिया पर ही आपको लगाना है। तो इस तरीके से आप बनाकर फ्रिज में रख लीजिए। दिन में आपको 3 से 4 बार लगाना है। अगर आपका स्किन सेंसिटिव नहीं है तो इसे लगाकर आप ओवरनाइट के लिए भी छोड़ सकते हैं। सिर्फ तिल वाले एरिया पर ही आपको लगाना है। हमारे फेस पे एक दो तिल होता है तो खूबसूरती को बढ़ा देता है, लेकिन वहीं पे बहुत सारा तिल दिखने लगता है तो पूरी तरह से फेस को ख़राब कर देता है। हमें कहीं जाने का मन भी नहीं करता है, मतलब स्किन इतना ख़राब हो जाता है कि कहीं जाने का मन ही नहीं करता है। तो ऐसे में आपके साथ भी ये समस्या है तो आपको परेशान नहीं होना है। आप कोई भी रेमेडी अपने फेस पे लगा रहे हैं तो आपको विश्वास होना चाहिए कि हाँ ये 100% काम करेगा। उसके बाद से आप लगाना शुरू करिए, रिजल्ट आपको ज़रूर मिलेगा फ्रेंड। तो दोनों रेमेडी के बारे में आप लोग को पूरी जानकारी मिल गई होगी कि दोनों बनाना कैसे है और फेस पे लगाना कैसे है। मतलब जो पुदीने वाला रेमेडी है इसे आपको रात में नहीं लगाना है, दिन में आप 2 से 3 बार इसे लगा सकते हैं। लेकिन जो चूने वाला है इसे आप ओवरनाइट के लिए लगाकर छोड़ सकते हैं। इसमें एलोवेरा जेल है तो आपकी स्किन को नुकसान नहीं करेगा, तो आप ओवरनाइट के लिए भी इसे लगा करके छोड़ सकते हैं। I hope आप लोग को जानकारी मिल गई होगी कि दोनों रेमेडी कैसे बनाना है और किस तरीके से लगाना है। इस वीडियो को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, क्योंकि आजकल तिल की समस्या से बहुत सारे लोग परेशान हैं। आप लोग के कमेंट से पता चलता है, इतना सारा कमेंट आता है कि मेरे फेस पे बहुत पुराना तिल है, ठीक नहीं हो रहा है, मैं बहुत ज़्यादा परेशान हो गई हूँ, समझ में नहीं आ रहा है, प्लीज़ कोई रेमेडी बता दीजिए। तो आप लोग से इतना ही रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। अच्छा लगा हो तो लाइक करिए, शेयर करिए। चैनल पर न्यू है और आपको इस टाइप का वीडियो देखना पसंद है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा। आगे आप लोग को किस टॉपिक पे वीडियो देखना है वो भी कमेंट करके आप लोग ज़रूर बताइएगा फ्रेंड। और इस रेमेडी को लेकर कोई भी क्वेश्चन हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर करूंगी। एक बात और आप लोग को बताना चाहती हूँ कि इस रेमेडी को बच्चों पर बिल्कुल भी आप लोग मत यूज करिएगा, ठीक है। तो मैं आप लोग से मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।